ये वीडियो अगर आप देख रहे हो तो एक दिन में एक लाख रुपए कमा सकते हो, ये आपके पास मौका है। वो कैसा है, ये आपको लाइव ट्रैफिक दिख रहा है हमारे सैंपल blog का जो हमने Free Blogging Course में बनाया था, पीएम मोदी योजना डॉट ओ आर जी। ओके, ये लाइव ही ट्रैफिक आपको दिख रहा है, देखिए। और इसी के थ्रू अब हमने इकोसिस्टम बनाना चालू कर लिया व्हाट्सएप का। ओके, तो हमारे पास अभी व्हाट्सएप का इकोसिस्टम है और हमारे पास लारा पुश का भी इकोसिस्टम है, दोनों इकोसिस्टम है। तो आपके पास मौका क्या है कि अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, पार्टिसिपेट करने का क्राइटेरिया क्या है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा कि क्या क्राइटेरिया है। अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो किसी एक विनर को मैं चूज करूंगा और उस विनर का यूआरएल क्या है मैं इकोसिस्टम में डालूंगा। आपको पता ही है उस इकोसिस्टम में जाने से हो सकता है आपका वो blog डिस्कवर में चला जाए, और जाएगा तो आपके पास मौका है एक दिन में बहुत सारे पैसे कमाने का, क्योंकि आपको पता है कि डिस्कवर में जब जाता है और आर्टिकल जाता है तो बहुत ज्यादा अच्छा, उस मतलब वेब स्टोरी के कंपैरिजन में बहुत अच्छा आरपीएम होता है और आपके पास चांसेस हैं कि आप वो पैसा कमा पाए एक एक ही बार में। और आप एक और चीज करिएगा, आप अपना इकोसिस्टम पहले ही तैयार करिएगा, तो जब आपके पास ट्रैफिक आएगा तो आपके पास भी व्हाट्सएप का इकोसिस्टम तैयार हो जाएगा। तो देरी किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फटाफट पार्टिसिपेट करिए। Free Blogging Course के शॉर्ट वीडियो में आपका स्वागत है। इसमें हम बताएंगे कि किस तरीके से मैं Micro Niche बनाता हूं। अगर आपने हमारा Free Blogging Course का सीरीज पहले से देख रखी है तो आपको पता होगा कि हमने बहुत सारी योजना से रिलेटेड Micro Niche बनाई है जिसमें करोड़ों का ट्रैफिक उनको रैंक कराया, उनका सारा डेटा हम Free Blogging Course में ऑलरेडी बना चुके बता चुके हैं। तो आप हमारी प्लेलिस्ट देखेंगे, आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा कि कौन कौन सी पूरा डेटा खोल के दिखाया है, तो वो आपको पता चल जाएगा। मैं पहले Micro Niche बहुत बनाता था और उसका क्रेडिट जाता है दीपावली को। और आपको बताएं, दीपावली जन्नी जिसने बहुत सारी Micro Niche हमारी बनाई है। फिर मैं Micro Niche पे काम करना मैंने बंद कर दिया, उसके कुछ और अलग रीजंस हैं, आ, वो मैं बाद में बताता हूं आपको। अभी मैं बताता हूं, देखो अब जैसे एक और blog है मेरा पीएम मोदी योजना डॉट ओ आर जी, हमारा सैंपल blog है फ्रॉम कोर्स का, ठीक है, ये रैंक कर रहा है। ओके, आप इसमें आप देखोगे पिछले सात दिनों में बहुत ज्यादा ट्रैफिक इसमें योजना में आ रहा है, गृह लक्ष्मी योजना। मेरा एक्सपीरियंस मुझसे ये कहता है कि ये स्कीम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे कर्नाटका के लिए स्कीम है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने आज तक जितनी भी Micro Niche बनाई थी वो सेंट्रल लेवल पे थी, ये पहली ऐसी Micro Niche है जो मैं स्टेट लेवल पे बना रहा हूं, पर मेरा एक्सपीरियंस मुझसे कहता है कि यार ये बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम हो सकती है। ओके, इसलिए मैंने क्या किया, एक डोमेन रजिस्टर कर लिया फटाक से। ऐसे ही हम करते थे दीपावली में, कोई एक आर्टिकल रैंक हुआ और हमें लगा कि यार इसका बहुत ज्यादा पोटेंशियल है तो उसका Exact Match Domain ले लिया। तो मैंने ये डोमेन ले लिया है गृह लक्ष्मी N R I dot com. अब ये डोमेन इस तरीके का थोड़ा सा अजीब सा आपको लग रहा होगा, वो मैंने क्यों लिया है वो भी रीजन मैं आपको बताता हूं। अब ये क्या है, ये देखिए हमने Micro Niche बना ली और इसमें क्या है, Micro Niche है ना शॉर्ट टर्म के लिए होती है। अगर Free Blogging Course के पुराने वीडियो भी आप देखोगे ना तो वो ज्यादा देर टिकती नहीं है। योजना से रिलेटेड Micro Niche जो है और वो बनी बहुत ज्यादा, बहुत कम समय में ट्रैफिक आता है पर बंद हो जाती है, इसलिए शॉर्ट टर्म इसलिए हमने काम करना बंद कर दिया। ये मैं सिर्फ एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं आपको दिखाने के लिए कि देखो इस तरीके से काम किया जा सकता है। पास्ट में हमने जो बताई थी मैंने बता दिया, Free Blogging Course में आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। प्रॉब्लम क्या होती है, प्रॉब्लम ये है कि अगर इसी की ही एक ऑफिशियल website अगर बन गई तो फिर हम कुछ भी कर लेंगे, हम उसको डी रैंक नहीं कर पाएंगे, हमारी पूरी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इसकी कोई ऑफिशियल website ना बने। प्लस और भी कुछ प्रॉब्लम्स है वो मैं आपके दिमाग में नहीं डालना चाहता, वरना आप थोड़ा सा अपसेट हो जाएंगे। ये डोमेन क्या था, Exact Match Domain था। आपका योजना का नाम क्या था, गृह लक्ष्मी योजना। और हमने डोमेन क्या लिया है, हमने डोमेन लिया है गृह लक्ष्मी N R I dot com. मैं डोमेन रजिस्टर करने वाला ही था गृह लक्ष्मी योजना डॉट कॉम समथिंग समथिंग या इन करके। फिर मुझे लगा यार ये Expired Domain का टाइम चल रहा है और मुझे Expired Domain का कोई भी नॉलेज नहीं है। तो मैंने क्या किया, एक सर्च किया कि गृह लक्ष्मी योजना से रिलेटेड कोई Expired Domain था क्या, तो मुझे ये मिल गया, मैंने ये ले लिया। ये इससे क्या फायदा होगा क्या नुकसान होगा ये भविष्य मुझे बताएगा, पर मुझे एक्सपेरिमेंट करना था तो मैंने ले लिया। अच्छा, अभी आप ये blog देखेंगे तो इसमें कुछ भी नहीं है, एक भी आर्टिकल नहीं है। धीरे धीरे करके पूरा हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पे कि योजना से रिलेटेड micro niche किस तरीके से बनती है, आप इसको बुकमार्क कर लें, आपको पता चल जाएगा किस तरीके से काम होगा। ओके, अच्छा EMD मतलब क्या हो गया, Exact Match Domain, कि गृह लक्ष्मी योजना डॉट इन या डॉट कॉम हम लेते तो एग्जैक्ट मैच हो गया, थोड़ा बहुत उसी तरीके का है। और ये डोमेन Expired Domain था, हमने एक्सपायर, हमने एक्सपेरिमेंट के तौर पर ले लिया था। इसका डीएपीए कुछ भी हाई नहीं था, हमने सिर्फ एज के बेसिस पे इसको लिया है। कि लैंग्वेज मोस्ट प्रॉब्ली कन्नड़ होने वाली है क्योंकि ये कर्नाटका बेस्ड है और वहां पे कन्नड़ा ज्यादा बोली जाती है। अब ये हमें लैंग्वेज नहीं आती है और हम मोस्ट प्रॉब्ली ChatGPT अगर हमें कन्वर्ट करके दे देता है तो हम इंग्लिश के आर्टिकल लिखवा के उसको कन्नड़ में कन्वर्ट करके इसमें डालेंगे। अगर ChatGPT अच्छे से नहीं कर पाएगा तो कुछ और हम टूल्स वगैरह यूज करेंगे, पर ChatGPT का पूरा इस्तेमाल करके कन्नड़ लैंग्वेज में लिख के हम एक Expired Exact Match Domain का micro niche बनाकर देखते हैं कि ये रैंक होता है कि नहीं, अभी भी ये सारी चीजें चलती हैं कि नहीं। तो इस तरीके से पहले हम काम करते थे और अब हमने पूरे तरीके से काम कर लिया है। और एक चीज मैं आपको और दिखा दूं, ये देखिए, इसको कहते हैं search console. Okay, search console बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मैं आपको पूरा डेटा भी यहां पर देखो दिखा देता हूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसको अगर पढ़ लेंगे, इसी को मैं कहता हूं गीता बाइबल कुरान, इसको अगर आपको पढ़ना आ गया तो आप अपने ट्रैफिक को टेन टाइम्स हंड्रेड टाइम्स कर सकते हैं। तो आपको क्या पूरा डिटेल्ड वीडियो चाहिए कि किस हिसाब से सर्च कंसोल काम करता है, तो आप कॉमेंट करें यस।